अब चलते हैं शॉर्ट क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ, जिसमें हमारे पास सिस्टम जो है स्टूडेंट्स एक स्टेट से दूसरी स्टेट के अंदर चेंज होगा। हम लोगों ने देखना है कि इंटरनल एनर्जी में कितना चेंज आता है। आइए इसको डिस्कस करते हैं। The temperature of a gas is directly proportional to the average kinetic energy of molecules. जो टेम्परेचर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शन है किसके, एवरेज काइनेटिक एनर्जी के। इसको हम लोग लिख भी सकते हैं, temperature is directly proportional to average kinetic energy. इस फॉर्म में हमारे पास जो टेम्परेचर और काइनेटिक एनर्जी है उनका रिलेशन बनता है आपस में। इसको हम लोग क्या कहते हैं students, internal energy. Therefore at the constant temperature, अगर हमारे पास जो टेम्परेचर है वो कांस्टेंट होगा तो internal energy of the system जो है स्टूडेंट्स वो चेंज नहीं होगी। सो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन में हम लोगों ने देखा, आप लोग डायग्राम के अंदर भी इस चीज़ को ऑब्जर्व कर सकते हैं कि अगर आपके पास टेम्परेचर कांस्टेंट हो तो काइनेटिक एनर्जी भी कांस्टेंट होगा। लेकिन अगर हम लोग सिस्टम पे बात करते हैं कि वो एक स्टेट से दूसरी स्टेट में चेंज हो रहा है तो उसकी इंटरनल एनर्जी कांस्टेंट टेम्परेचर की वजह से चेंज नहीं होगी। Thank you.